श्री गनेशा या नमाहा ये राशी फल चंद्रा राशी पर आधारित है चंद्रमा मन के कारक है हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते है वो चंद्रमा की स्तिती ले कर आती है और इस वज़े से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज के जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभ जी हाँ, पांचवे भाव में चंद्रमा के होने से ये आपके लिए सबसे बहतरीन समय होगा, चंद्रमा के पांचवे भाव में होने से आप काफी अच्छा प्रदर्शन कर पाओगे, इस समय में आपकी आर्थिक स्तिती मजबूत रहेगी, खर्चे कम होंगे और इंकम ज्या इस समय में आपको मिल रहा है, इस समय में आपके बिजनेस में उन्नती दिखेगी, आर्थिक स्तिती और मजबूती के और बढ़ेगी, उधार दिये हुए या अटके हुए जो पैसे हैं वो आपको वापस मिल सकते हैं, अटके हुए काम पूरे करने के लिए समय काफी अच् किसी तरह का टेंचन या प्रेशर इस दिन आप पर नहीं रहेगा, अच्छे समय का अच्छा फायदा जरूर उठाए, लव लाइप में अपने पार्टनर को खुश करने के लिए समय अच्छा है, पार्टनर के साथ आप समय व्यतित कर सकते हैं, लाइप के बारे में मिलकर क अच्छा डिसिजन भी ले सकते हैं, आज खर्चे नहीं होगे, लेकिन आए अच्छी रहेगी, स्टूडन्स के लिए भी समय अच्छा है, अपनी पढ़ाई पर पूरा फोकस रखें, और अच्छे समय का पूरा लाब उठाए, ये समय आपके पढ़ाई के लिए हो जाएगे, इस समय में सरकार की तरफ से मान पतिष्ठा मिल सकती है, जो लोग राजनीती में हैं, उनके लिए ये दिन काफी शुब रहेगा, इस समय अच्छानक से धन की प्राप्ती भी होने के योग बन रहे हैं, यानि जो लोग शेयर्स में इन्वेश करते हैं, उन्हे इस दिन आपकी बुद्धी तीवरगती से काम करेगी, यात्राओं के लिए भी ये समय अच्छा है, यात्रा पर जाते हैं तो यात्राई राभकारी रहेगी, आपके बिजनेस के लिए प्रोफेशन के लिए अगर आप यात्रा करते हैं, तो वो आपको काफी लाभधाय कर ह वहां से आपको धन कमाने का भी मोका मिल सकता है, निवेश करने के लिए और कोई महतोपुर्ण निरने के लिए भी समय अनुकुल है, इस दिन आपका स्वास्त अच्छा रहेगा, डेली अक्टिविटी चुरू रखे, योगा करे, प्रानयाम करे, सुबे का टहलना जारी रख अपने डाइट पर ध्यान दे, खुद भी स्वस्त रहे और आपके अपनों को भी स्वस्त रखे, इस दिन लाल रंग का इस्तेमाल करना आपके लिए अच्छा रहेगा, और एक अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है, दोस्तों ये राशी फल चंद्र राशी प दोर पर लिया जाए, तो ज्यादा अच्छा रहेगा,